हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं alisha, मेरे किचन में आपका स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूं मूंग दाल का हलवा। ये बहुत ही सिंपल रेसिपी है, बट इसमें थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगता है बाकी हलवे से। और आज मैं बनाऊंगी इसे बिना दाल भिगोए। जब मन करे तब फटाफट उसी टाइम हम बना सकते हैं, हमें दाल भिगोने की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए फ्रेंड्स, बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने देखिए दाल लिया है, ये वज़न से डेढ़ सौ ग्राम दाल है और सेम क्वांटिटी में चीनी भी लिया है डेढ़ सौ ग्राम और डेढ़ सौ ग्राम मिल्क लिया है। ये नॉर्मल मिल्क है, बॉइल्ड किया हुआ। और पानी भी लगभग डेढ़ सौ ग्राम के आसपास है। पानी जितना ज़रूरत होगी उतना ही यूज़ करेंगे। और घी हमने सौ ग्राम लिया है। देखिए किशमिश लिया है थोड़ा सा, थोड़ा सा बादाम कटा हुआ, थोड़ा सा काजू कटा हुआ और छः सात इलायची का हमने पाउडर बना लिया है। ये आधा चम्मच है। ड्राई फ्रूट आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। देखिए बाउल में पानी लिया है, ऐसे ही पानी बदल बदल कर हम तीन चार बार दाल को अच्छे से पहले धो लेंगे। हाथों से इसे ऐसे ही मसल मसल कर अच्छे से हमें तीन चार पानी से इसे धोना है पहले। देखिए तीन चार पानी से मैंने धो लिया है और इसे छन्नी से छान के एक किचन कपड़े पे, किचन टॉवल पे या कोई साफ़ कपड़े पे इसे थोड़ी देर के लिए ऐसे फैला देना है कि जो इसका बचा हुआ पानी है वो सोख ले। या इस तरह से आप करके इसे सुखा सकते हैं हल्का सा कपड़े से। देखिए ऐसे कपड़े से हल्के हाथों से करके हमने सुखा लिया है दाल को, पर दस मिनट में हो गया है। अब देखिए दाल हमारा बिल्कुल अच्छे से तैयार है भूनने के लिए, इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं है। ये गैस पे मैंने पैन चढ़ा दिया है, पैन हमारा गर्म हो रहा है। अब मैं इसमें डाल देती हूँ घी। देखिए जितना घी लिया था हमने इसमें से सिक्सटी परसेंट घी इसमें डाल दिया है, आधा से थोड़ा ज़्यादा, बाकी हम बाद में यूज़ करेंगे। घी हमारा गर्म हो गया है। अब हम सारा दाल इसमें डाल देते हैं। अब इसे चलाते हुए हमें भूनना है। गैस को अभी हमने लो मीडियम फ्लेम पे कर लिया है। लो मीडियम फ्लेम पे ही हमें इसे पकाना है चलाते हुए, इसे छोड़ना नहीं है, लगातार चलाते हुए पकाना है, नहीं तो दाल हमारा जल सकता है। देखिए ऐसे ही लगातार चलाते हुए पकाना है। ये थोड़ा भुन गया है, अब ये तैयार होने वाला है। देखिए तैयार हो गया है भुनकर। अब दाल बिल्कुल रेडी है। अब हम इसे छान लेते हैं। देखिए एक छन्नी में छान लिया है, जो घी है उसे भी हम आगे जब हम घी डालेंगे तो उसे उसी में यूज़ कर लेंगे। और ये दाल का हमें मिक्सी में पाउडर बनाना है।
तब तक हमने गैस पे देखिए पैन चढ़ा दिया है। पैन हमारा गर्म हो रहा है। सेम पैन चढ़ा दिया है जिसमें दाल फ्राई किया था। अब घी हमने थोड़ा सा डाल दिया है। अब थोड़ा सा घी बचा लिया है अभी और दो तीन चम्मच। इसे हम लास्ट में यूज़ करेंगे। दाल का हमने जो मिक्सी में पाउडर बनाया था वो हम दिखाते हैं आपको। देखिए कितना अच्छा बनके तैयार हुआ है ना। हमने इसको बहुत ज़्यादा बारीक नहीं किया है, हल्का सा पाउडर बनाया है, लेकिन हल्का सा ये हाथ में छू के देखेंगे तो दाना दाना सा है। इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है हलवे में, इसलिए हल्का सा दाना दाना सा छोड़ दिया है, बिल्कुल पाउडर नहीं किया है। देखिए हमने बाउल में निकाल लिया है। अब मैं सारा घी में डाल देती हूँ पैन में और इसको लो फ्लेम पे चलाते हुए थोड़ा सा भूनना है, क्योंकि ऑलरेडी ये भुना हुआ है दाल, तो हल्का सा भूनना है बस दो तीन मिनट के लिए लो फ्लेम पे। जब ये घी छोड़ने लग जाए तब तक के लिए हमें भूनना है। देखिए एक दो मिनट हो गया है, एक मिनट और हम पकाएंगे इसे, ऐसे ही चलाते हुए पकाएंगे। देखिए कितने अच्छे से भून रहा है ना, कितना अच्छा कलर आ रहा है इसका। देखिए काफ़ी अच्छे से दाल भून कर तैयार हो गया है। लगभग तीन मिनट मैंने भूना है। अब इसमें मैं सारा दूध डाल दी हूँ। अब इसे चलाते हुए थोड़ा सा पकाना है। गैस को हमने सिम पर ही रखा हुआ है कि इसे आराम से चलाएंगे कि गुठलियाँ ना बने। देखिए इसे थोड़ा सा चला दिया हमने। अब इसमें पानी थोड़ा सा डाल देते हैं। पानी थोड़ा कम या ज़्यादा जितना ज़रूरत हो डाल सकते हैं। देखिए हमने थोड़ा सा बच गया है पानी, थोड़ा ही डाला है हमने, आधा गिलास से थोड़ा ज़्यादा डाला है। अब ऐसे कह सकते हैं डेढ़ सौ ग्राम लगभग पानी डाला है हमने, डेढ़ सौ एम एल के आसपास। अब इसे ऐसे ही लगातार चलाते हुए पकाएंगे और गैस को हमने लो मीडियम पे कर लिया है। ऐसे ही लगातार चलाते हुए हम पकाते रहेंगे जब तक ये अच्छे से पक ना जाए। देखिए काफ़ी अच्छे से पक गया है, थोड़ा सा और पकाएंगे तो ये तैयार हो जाएगा। देखिए अब ये बिल्कुल तैयार हो गया है। अब इसका हम नेक्स्ट प्रोसेस करेंगे। देखिए घी छोड़ दिया है ना साइड से, मतलब ये बिल्कुल तैयार है। अब हम चीनी डाल रहे हैं इसमें। चीनी भी सेम क्वांटिटी में मैंने डेढ़ सौ ग्राम लिया है और गैस को हमने लो फ्लेम पर ही रखा है। अब इसे आराम आराम से चलाते हुए मिक्स कर लेंगे। देखिए चीनी हमारा अच्छे से इसमें मेल्ट होने लग गया है। जैसे जैसे मेल्ट होएगा ये जो गाढ़ा है और पतला होने लग जाएगा इसकी कंसिस्टेंसी। देखिए अब इसे पकाना है तब तक जब तक कि गाढ़ा हो जाए और घी छोड़ दे। देखिए धीरे धीरे गाढ़ा होने लग गया है।
देखिए ऐसे ही लगातार चलाते हुए हमें लो फ्लेम पे पकाते रहना है। थोड़ा सा और पकाएंगे तो ये तैयार हो जाएगा। अब हम इसमें ड्राई फ्रूट डाल देते हैं। ड्राई फ्रूट अपने पसंद के अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं या चेंज कर सकते हैं, जो आपको पसंद है वो डाल सकते हैं, जो नहीं पसंद है वो हटा सकते हैं। देखिए ड्राई फ्रूट भी हमने थोड़ा पहले इसलिए डाल दिया है कि ये भी साथ में पकेगा तो बहुत अच्छा फ्लेवर, बहुत अच्छा टेस्ट आता है ड्राई फ्रूट का इस हलवे में। देखिए काफ़ी अच्छे से ये भुन गया है, तला छोड़ दिया है। अब थोड़ा सा और भुनेंगे जब तक कि ये घी ना छोड़े। गैस को मैंने सिम पे ही रखा था। देखिए जो बचा हुआ घी दो चम्मच था उसे मैंने अभी डाल दिया है और इलायची पाउडर जो लिया था ये भी डाल दिया है। अब इसे थोड़ा सा और पका देते हैं एक दो मिनट के लिए चलाते हुए, फिर ये बिल्कुल तैयार हो जाएगा। देखिए ऐसे लगातार चलाते हुए पका देते हैं। और फ्रेंड्स अगर हमारी रेसिपी आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारे वीडियो को लाइक करें, फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और आप भी ये रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राई करें। आपको कैसी लगी हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। देखिए घी छोड़ने लग गया है ना, अब बिल्कुल हलवा हमारा तैयार हो गया है। कितना अच्छा परफेक्ट लुक आ रहा है ना। ये बहुत टेस्टी होता है, आप मिठाई से भी ज़्यादा टेस्टी होता है। आप एक बार ये रेसिपी ट्राई करें, आपको बहुत अच्छी लगेगी। देखिए कितना अच्छे से घी छोड़ने लग गया है ना, इसका मतलब है हलवा हमारा बिल्कुल तैयार है। सारा प्रोसेस में हमने गैस को मोस्टली सिम पर ही रखा है, तो लो मीडियम फ्लेम पर ही रखा है। अब हम इसे एक बाउल में सर्व कर लेते हैं। देखिए कितना अच्छा बनके तैयार हुआ है ना। अब इसे थोड़ा डेकोरेट कर लेते हैं। मैं थोड़ा सा बादाम ऊपर से डाल रही हूँ काट के और थोड़ा सा इस पे पिस्ता डालूंगी कटा हुआ। देखिए कितना अच्छा परफेक्ट लुक आ रहा है।